डीके हेल्थ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नए वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और आपकी हेल्थ संबंधी जानकारी बढ़ती रहे।
वीडियो में बात करते हैं पेनफुल मेंस्ट्रुएशन की, जिसको Dysmenorrhea भी बोलते हैं। यानी पीरियड के समय अगर दर्द होता है तो उसको Dysmenorrhea बोलते हैं। और दर्द होने का जो मेन रीज़न है कि हार्मोन इरेगुलर और अनियंत्रित मात्रा में बनना। तो इस वजह से जो पूरी बायोकेमिकल प्रोसेस चलते हैं मेंस्ट्रुएशन के दौरान, वो सब डिस्टर्ब हो जाते हैं हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से। तो हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से जो इरेगुलरिटी आती है शरीर में, उसी का रिजल्ट है Dysmenorrhea Painful Menstruation। तो देखिए, पेनफुल मेंस्ट्रुएशन को बहुत आसानी से ठीक किया जा सकता है, घबराने की कोई बात नहीं। पेनफुल मेंस्ट्रुएशन होम्योपैथिक दवा से एकदम अच्छे तरीके से ठीक हो जाता है। मासिक चक्र में अनियमितता का प्रमुख कारण हार्मोन का स्तर अनियंत्रित होना, जिस कारण से कई समस्याओं की उत्पत्ति हो जाती है। सभी समस्या ठीक कर देगी इसमें जो दवा बताई गई है। तो पूरा कंप्लीट पैकेज है पीरियड को ठीक करने का, हार्मोन को नियंत्रित करने का। तो वीडियो के लास्ट में दवा बताई गई है, उसके पहले कुछ बेसिक समझ लेते हैं। तो देखिए, मासिक चक्र अनियमित होता है, काफ़ी कम होना, ठीक से न होना, मासिक दर्द और मासिक के समय काफ़ी दिक्कत होना, मन चिड़चिड़ापन से ग्रस्त रहना, एकदम खिन्न सा रहना, कुछ भी ठीक न लगना, पूरे शरीर में दर्द होना, हेडेक भी। तो इस तरह से जब भी पीरियड आता है तो एक तरह से काफ़ी दिक्कत लेके आता है। मासिक के समय पेड़ू में दर्द, दाहिने बाएं ओवरी में भी दर्द होना, कमर में भयंकर दर्द, चलने उठने बैठने में दर्द होना, मासिक की पूरी समस्या का समाधान हो जाएगा जो भी दवा लास्ट में बताई गई है। तो आप उसको ज़रूर यूज़ करें। किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी ये दवाइयाँ और आपको कंप्लीट आराम देंगी। होम्योपैथिक ट्रीटमेंट से आप पूर्णतया ठीक हो जाएंगे। तो इस दवा को ज़रूर सेवन करें। पहली दवा है पल्सेटिला थर्टी पावर की, डेली दो बूंद जीभ पर सुबह में खाली पेट लेना है। और दूसरी दवा है सीपिया थ्री एक्स, डेली चार टैबलेट्स तीन टाइम जीभ पर। और तीसरी दवा है उस्टिलैगो थर्टी, डेली दोपहर शाम रात को दो बूंद जीभ पर लेना है। सीपिया थ्री एक्स के अगर टैबलेट्स बड़े हैं तो एक टैबलेट लें, अदरवाइज छोटे छोटे रहते हैं तो चार टैबलेट्स लें। तो इन तीन दवाओं से आपके पीरियड की इरेगुलरिटी निश्चित ठीक होगी। तो आपने पूरा वीडियो देखा, thank you, धन्यवाद।